आज कर सेशन चाल लोने वाला है इस लोगों को जोतिष बिल्कुल नहीं आता हूँ बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करें उनके लिए बहुत हिल्फुल रहेगा मेरा सर्फ एक रिक्वेस्ट है अगर आपको कोई भी चीज्व मेन नहीं आएगी आप लोग अपने हांड रिस कर होगा अगर वो टॉपिक से रिलेटिड होगा दूसरा एक रिक्वेस्ट है कि मैं मानता हूं कि जो ते सीखते हैं बहुत सारे परसनल कोश्चिंज आते हैं दिमाग में पर पता है कि आप परसनल कोश्चिंज ना आप में से जितने लोग कामरा ओन कर सकते ना यहां करने के स्थती में क्योंकि मैं इमाजन करता हूं कि आप इतनी बड़ी विद्या को सीखने के लिए आरम करें यह दिन वह भी अश्विन नक्षात्र के दिन तो आप लोग पूजा करके आयोंगे शावर ले लिया होगा और प्रफास्टिंग में होंगे तो अगर आप जितने लोग कामरा ओन कर सकते हैं प्रीज कर लिजी क्योंकि नोस से ने मिलती में रिकॉर्ड भी कर सकता था पर रीजन क्या है लाइफ क्लास करने का कि जितने भी स्टूदेंट्स को हम लोग देख सकते हैं तो देखकर ना आप भी फैक के मा सकते हैं बर वो सुवेधा भी मेरे पास है नहीं तो इतलीस्ट जम्य को देखेगा कि आप इदर दर देख रहे हो तो मैं इतलीस्ट दाट पाहूंगा तो ये जो विद्या है ना ये जिन्दगी भरकाम आएगा ये सुकून देगे यह ऐसी विद्या है जो घरक इसी लिए बनी नहीं है अगर आपके अंदर किसी भी दरीगे का बै हो चिंता हो किसी चीज़ को लेके परिशान हो यह विद्या नहीं आईगी अभी बोल देता हूँ लेकिन अगर जब आप इसको सीखने लग जाओगे आप मेरी बात मान के चलना सिर्फ़ सिर्फ़ एक साल के अंदर आप मेरे कहने से सीखोगे आपकी लाइफ के अंदर जितना भी प्रबल्म है वो सॉल्व हो या नहीं हो आपकी सारी चिंताएं खतम हो जाएंगी यह विद्या यह ऐसी है यह इतना मुक्त बनाती है कि आपको हर एक दोंद से खतम कर लेती है गलानी जो है न वह सबसे बड़ा भार है इंसान के अंदर हर एक छीसके के लिए गलानी और गलानी पे ही पूरा धर्म चलता है यह पूरी दुनिय अगलानी पर चलती है उसको खतम करने के लिए जोतिश है विद्या आपको लिबरेट करेगी हर एक मिनिट लेकिन उसका कंडिशन है कि जब मैं बोल रहा हूँगा तो प्लीज अपने आप मेरे को बहुत ध्यान तो सुनिएगा बहुत सारे सूत्र ना लगातार बोलते हो चलता हूँ मैं लिखता कहीं पर भी नहीं मैं पावपॉइंट्स नहीं बनाता मैंने स्कूल में भी नोट्स नहीं बनाए आस तक लेकिन मैंने जो इतने डाइम का पड़ा हुआ है वह मैं आपको सिखाता हूँ चलूँगा उसके बीच में से क्या लेर्णिंग निकलेगा वह आपकी उपड़े पेंट करता है कि आपका इनलजी लेवल क्या है जोतिश आपको निश्चिंता के ओर लेके जाएगा यह बात मैं आपको गारेंटी देता हूँ और अगर जोतिश आपको परिशान करने लग जाए तो समझेज़ेगा आपने डंग से पड़ा नहीं है और ऐसा कितने सारे स्टूडिंस अब तक मैंने पढ़ाएं बहुत सारे लाइव एक्जामपल से जो बोते हैं सर लाइफ चेंज होता है हैं मैं सिर्फ आपको रास्तर दिखा रहा हूँ आगे मैनत आपको ही करनी है तो जोतिश के ना कुछ नियम है क्योंकि जोतिश ना लाइफ स्टाइल है यह कोई सब्जेक्ट नहीं है इसको लाइफ स्टाइल को जेने का तरीका आना चाहिए इससे पहले कि हम ग्रहों की बात करें हमको ना अपनी बात करनी चाहिए क्योंकि सारे के सारे ग्रह हमारे ही अंदर बैठते है और होता क्या है कि हम लोग ना अपने प्रोब्लम को स्काहिध कर दो जब कभी भी आपको लगे कि परिशानी बाहर वाले के अंदर आपके परिशानी आप अपने वहीं नहीं चाहतें मेरी बात को की परिशानिय को आपके अंदर लेकिनग में अपने अंदर की इसने इनटर कोई सदार की नहीं रे गई है ये मंगल के इनलजी के मेरे को यूज करना सीखना है मेरा सूर्य नीच है मैं ऐसा ही हूं मैं लोगों के साथ एड़्जस्ट करते हुए चलता हूं मैं लगातार मैं इंडिविज्वालिटी नहीं दिखाता हूं और यही मेरे अच्छी चीज है कि मैं लोगों के साथ मिलके चलता ह मैं सब के काम आता हूं तो जब आप अपने चार्ट को एक्सेप्ट कर लेंगे ना कि यही मेरा चार्ट है और मेरे को इसी की इनलजी को यूज़ करना है अच्छी तरीके से ग्रेव वहां से अच्छा रिजल्स दिना चालू करता है जब दिन मैंने यह मान लिया कि मेरे सारे की सारे मैं ना बात कर सकता हूं ना लंग से लिख सकता हूं capital letters बीच में यूज़ कर लेता हूं grammar आता नहीं है has और have कहां यूज़ करना है उसके अंदर problem आ जाता है क्योंकि मेंको तो grammar आता ही नहीं किताब लिख सकता है तो हम बोलता हूं कि कोई भी लिख सकता है और वह भी ब्रेकिंग सेंटेंस के साथ तो जोतिश सीखने के लिए आज आपका day one है मेरा डवाइस यह रहेगा कि आप कुछ काम करना सीखिए पहली चीज अपके अंदर क्रिसी के लिए भी द्वंध हो दोईश हो वह छोड़ दीजेगा क्योंकि आप जब किसी और पर focus कर रहते हैं वह बड़ी वह चीज बड़ी हो रही होती है फोकस अपने आप पर रखणा है मेरे को कैसे बैतर बनना है कहीं पर लिखव लीजिए इस बात को एक क्या आपके ऊथान के लिए आप क्या करें इस पर बहुत चिंदा कीजीःगा बजाए की कोई क्या कर रहे है दूसरा आपने आपको आईसोलेशन में लिखे जाए है आप शांत नहीं बैठी है और शांत अब तब बैठते हैं आपके विचारों के इंदर अच्छा स्पंदन तब होता है जब आप खाली बैठने के हाबिट में आते हैं तो खाली बैठने के हाबिट के लिए फोन नहीं देखना है ज़रूत से जादा जड़ा लोग उसे बात नहीं करनी है आइसोलेशन में जाना है और अपने काम से काम रखना है और खाली बैठ की क्या करना है की कोई ना कोई पढ़ाई करना है कि पढ़ाई से ना खुशी मिलती है बहुत सिंपल सा यह है और जब आपने कामे मस्त हो जाते ना फिर दुनिया कुछ भी करते रहे आपको मस्त रहना है हमको दुखी रहना सिखलाया जाता है मैं आपको खुश रहना सिखला रहा है हाबिट है डानली पड़ती है डेली बैली चैक करण अपने आपको की आज मैं दुखी क्यों हुँ है कि आपका ब्रेन दुख रहने के कारण और डेली सुभी उटके ढूंड लेता है प्लीज उसको समझाईएगा कि दुखी नहीं होना है यह बेसिक से नहीं है मैं लाइफ के मैं इसको सिखाता हुआ चलूंगा क्योंकि जोतिश ना इसके बिना नहीं आएगा अगर इसके बिना जोतिश सिखाऊंगा ना तो आप सर्फ और सर्फ ऐसे जोतिश बन जाओगे जो बोल रहे होंगे कि आपका सश्टेश यहां है अस्ट कि चले जाएंगे क्योंकि वो तो दिन रात मिर को देखते हैं कि मैं क्या कर रहां और यही कामना आपको करके देखने हैं हर एक हफटे मैं आपको एक नहीं चीज सिखाऊंगा तो आज को लेसन है ना लाइफ लेसन है वो है अपने आपको खुश रहने के लिए पूछना प कि rap быть अब के पास दो वक्त का खाना चांड के हो कि सोने की लिए बेड मिल जाता है इस यूबर कि अझाए अगर आपकी है तो वह सब्वयकार है जोति सीखने को मिल रहा है न मतलण लोग है यही से चालू करते हैं तो मॉन यह Origin कि कि आप में से किसी ने आज तक जोतिश का जाब भी नहीं पड़ा तो मैं बिल्कुल फाउंडेशन से चालू करूंगा और उसके लिए अपने वाइट बोर्ड के लिके जाओंगा आपको तो जोतिश के अंदर हम लोगों ने क्या अगरा जीजतनी वी रिशी से उन्होंने कहा कि समय किया विभाजन करना चालू करते हैं क्योंकि जब हम अकाश तत्व को स्पेस को और टाइम को बाटते हैं स्पेस और टाइम की वज़े से ही हम फ्यूचर में ट्रावल कर पाते हैं जब आप एक पडिगलर गति की से को बीट कर देते हैं और फ्यूचर में देख पाते हैं उसको हम बोलते हैं कि आपने टाइम ट्रावल किया है रिशीज को यह बात बहुत अच्छी तरगे से पता थी आइंस्टाइन ने बाद में बहुत लोगों ने आके बोली पर रिशीज ने उससे पहले बहुत पहले इस काम को किया और अगर मैं यहाँ पर वाइक बोर्ड लेके आऊं तो अकाश का जो स्वरूप बना उसको आप इस तरीके से ले सकते हैं कि यह हमारा 360 डिगरी का जोडिया का है आप आस्मान में उपर देखिए आपको जो भी दिखता हो आप इसको सर्कुलर फॉर्म में भी लेके आ सकते है आप इसको एक रिक्टैंगल की फॉर्म में लेके आ सकते हैं और कहते हैं यह हमारा 360 डिगरी का जोडिया के अब इस 360 डिगरी के जोडिया को हमने डिवाइट करने है बारा भागों में डिवाइट किया बेज ऑन दे इनलजी तो हम लोगों ने क्या करा हमने इसी तरीकी से कुणली बनती है मैं यही डिविजिन्स 12 डिविजिन्स अगर मैं सरकल में भी कर दूँगा तो भी मेरा काम चल जाएगा पर इस 360 डिगरी के जोडियाक में ब्लाक रंग अच्छा नहीं लग रहा दूसरे से चालू करते हैं भी वेरी स्पेसिफेक अबाउट कलर्स अच्छा अभी आएंगे पर ना में इनर्जी पर भी आएंगे अभी तो शुरूब आते हैं अभी तो सिर्फ यह सोचो कि हमने डिविजिन किस तरीके से करने अब रिड़ ना सिंबल अफ एनर्जी है जहां पर भी रेड़ होता है वह काम बहुत अच्छी तरीके से करता है इसके अंदर एक्स्ट्रीम एनर्जी है हमेशा जब भी देखना कोई भी चीज घरम होते हैं लाल हो रहें तो लाल हो लग जयते हैं बलाक क्या है दीरे-धीरे काम करती है इस्टेबिलिटी देती है तो दोने इनलजी के अपने फाइदेड़े हैं और जब भी हमकों कुई प्रक्किर करक्र आपर इन भी लोग लगाते हैं गोरी होते हैं जो प्रमाट पिर शॉटली वोली आती है इसके इंदर आपका पोजिशन दता हूं यह जो मिडल पॉइंट है ना विल्कुल सेंटर अव दा चार्ट रखाए दे रहा है आपको जहां पर मार्क किया गए राउंड शेप गोला अगर आप फोन में देख रहे होंगे इसको तो आपको थोड़ा सा स्क्रीन को जूम इन कर सबसे जिल लॉर पॉइंट है चार्ट के इंदर यह वेस्ट है जह पॉइंट travelling ठंठ हाउस के इदर है इसको साउथ बोलते हैं वेसाउथ डारेक्शं तो उन्होंने क्या कर सुनर इसे इस करता है तो अपने कि सुभे छोट पड़े प्लानेट आप मेरे प्लानेट हो है सुन इनकों को या बूला जाता है सूर्या भगवान सूरेदेव सारे ग्रहों के राजा है रीजन बिंग इस क्योंकि वह एनलजी प्रोवाइड कर रहे हैं पूरे चार्ट के अंदर और इसलिए हर सुबह जब कभी भी लगन राइज होता है सुरे होता है आप देखिए यहां पर जिसका भी जनम सुबह 5-7 के बीच का ह सुरे पहले घर में आपको मिलाई दिखाई देगा है कि मारे क्लास के अंदर सुरे जिसको लगन में है 5-7 पजी के टाइम पिरड़ है सर एक सवाल पूछू जी पूछ लीजिए आप आइनाव श्कौन से यूज़ करते हैं मैं आज का बेसिक कॉंसेप्ट के लिए कल देता हूं क्योंकि यह जो सवाल है ना यह स्टुलेंट्स को बहुत ब्रहमित करके रखता है और इतना ब्रहमित होने वाल है नहीं वैसे ही ह इसका जतना हुआ बनाये गया है न वह मैं को लगता है कि इसलिए बनाये गया शायद कि कि किसी को इतना गंफ्यूज कर दिया जाए कि चीजें किसी का सवन में नाए अभी अब कहां पर खड़े थे इस कुंडली के अंदर यहां पर्वाइब कि सेंटर में तो अब और कहीं तो सेंटर ले रहे न आकाश के अंदर वाको किसी को जीरो पॉंट मानना पड़ेगा आप जब यह कहते हैं कि मिल्कव पूनम सिंग के कर से शीटल के हर तक जाना है तो पूनम सिंग जी का घर एक रखरेंस जीटल जी का घ करते हैं पूनम सिंगर को मानते हैं जीरो और शीतल की घर को मानते एंड तो जीरो टू जब यहां तक जा रहे हैं इतने किलोमेटर का डिफरेंस है उसी तरीके से अगर मेरे को यह बताना हो कि ब्रिस्पती कहा है आप से अगर मैं रास्ता पूछूंग दिल्ली से फरिदाबा आ मिल्ड़ जाने का तब ऊब wsp that दब के सर अ कामगण यहां से जाना नडडा है आप ने रिफ्रेंसर पॉंट बतावगे आप को कहेंपर भी जाना होता है रिफ्रेंसर पॉइंस लेते हैंं कि वहाँ प vivir और यए से ब्रिस्पती इतनी दूरी पय और क्योंकि इस reference point से ब्रस्पति इतिने दूरी पर है ब्रस्पति इस टाइम पर इस नक्षतर में इस राशी में है बहुत सिंपल से concept है अच्छी आपने वह आंसर ही कर दिया मैंने बहुत सारे वेदी केस्ट लॉजर्स को सुनाई कि वह नेप्चून और यॉरानिस को कंजिटर करते हैं मैं नौ पूरे पढ़े जाएं बहुत अच्छी बात है मैं बता रहा हूं आप नौ ग्रहों का effect किसी विक्ति पर प्रेडिक्ट करने जब बैठते हैं तो मैं रूल आफ ना इसको मैं बिचाब बोलता हूं कि रूल अफ डिडक्शन मेरको प्रेडिक्शन के टाइम पर क्या करना है या कौन सी चीज यूज करना है मैं बहुत क्लियर होता हूं और मैं आपने सुदेंस को भी बोलता हूं कि देखो तुम जतना क्लियर होते जाओगे यह करने के लिए प्रेडिक्शन करते हैं जतना क्लियर होते जाओगे कि मेर तेरिक कोई यही रूज काम नहीं कहता है मैं श्यूंजे में कर sut तक क्रेक्शन करते हैं कि सब्सक्राइद को आपको सिर्फ एक लेंग केपडिक्शन देना अपने दिमाग में शोच साथ क्या होने वाला है और जब वो आप करने लग जाते हैं कि सारे चार्ट का निचोड़ यह है उससे क्या होता है आप भी सुखी होते हैं और क्लाइन भी सुख्यों कि जाता है क्लाइन कोंफ्यूज मत करो नौग रहे बारा राशियां इतने कंबिनेशन बनते हैं आप उनको ही पार कर जाओना बहुत बड़ी बात है और कोशिश हमेशा यह रहती है कि इसका एक प्रॉब्लम के लिए वह सॉल्व हो जाए क्योंकि उसी के पीछे का इतनी एनल्जी होते हैं एक प्लान्ट अकेला काम नहीं करता नो इसको बीचे की इतनी इनर्जी स्कनेक्टेड होती है कि उसको यह बताना कि यह देखो यह इसका रिजल्ट आएगा तो इसलिए कम से कम चीज़ें इस्तमाल कीजिए तो दा पॉइंट और यूज़े और एफेक्टिव चीज़े यूज़े उसकीजिए सर बुद्ध क्यों तबाही में चाते हैं मतलब राहू का तो पता है इसलिए की मतलब राहू के गुरू हैं बुद्ध एक इमाजिन को एक बहुत समझदार बच्चा बहुत जैसा जिसी ग्रास्पिंग पावर बहुत अच्छी हो जो लोग को रेप्लिकेट करता है बहुत किसकी काम आता है कि जो लोग में मिक कर सकते हों दूसरों को जो दूसरों की हैं राइटिंग भी कॉपी कर लेते हूं हमेश्चा नए आइडियाज आते हों जिनको उसके साथ ना एक शेतान बच्चा बेट जाए तो बुद्ध आइडियाज देता है ठेक है और राहू उसको बताता है कि इसके अंदर करेज कैसे लेगी आना है यह जो दो ऐसे बच्चे एक बहुत समस्थार इसको आइडिया राहू और बुद्ध बोलता है राईडिया पास थीक है तबाइं बचाते हैं आइब बं कैसे फोर्ने स्कूल में के राहू राहू का आइडियास कभी सीधे नहीं आते उनको आइडियास घमेशा आऊट अव्ध लेकिन करेगा अपने तरीके से तो उसके अंदर बुदर राहू का और अभी तो मैं प्रेक्शन सिखा ही नहीं रहा है तो आपको फांडेशन में लेके आ रहा है तो आपको बता रहा हूं कि देखो यह लेवल वन हैं यहां पर यह याद करना है अच्छा अब ना यह जो नौग रहे हैं ना सन मून मार्स मर्कृ जुपीटर रहू के तो इनके अपने पोर्टफोलियो जें इनकी अपने तरीके यह काम करने के यह अपने तरीके लिए छोड़ सकते यह जहां बैठेंगे सूरे जहां बैठेगा मैं सूरे से हमेशे चालू कोता हूं तो क्योंकि सूरे ना राजा है और बिना सूरे के ना जोतिश नहीं आएगा ध्यान सूरे को अर्द दिये विना गायतर का जाब किये विना जोतिश ना फलेत नहीं होगा क्योंकि जब तक राजा नहीं अलाव करता ना प्रेडिक्शन होता नहीं तो सूरे का ग्रेस बहुत जरूरी है सूरे का प्रताप जरूरी है प्रेडिक्शन के लिए उए कि तो इन बारा राश्यों की अपनी अबरा यूटी आक़ है थें कि बारा राश्या आप बारा की तरफ व्लाइब आरे वारा . दिपार्टमेंट। लुटी से हुच्छा ओझा किसको रिपर्शन केलता है एफ। आपका आप काइन हैं आप कहां से आए हैं कि कई बार मोलते हैं पतनी किस मिट्टी से बनाएं जो मिट्टी ही लगन है जब अकाश और प्रित्वी जहां पर मिल रहे हैं वहां पर जब वो टाइम मिल रहा था तब आपका जनम हुआ है कि और उस पर टाइम पीरिड पर आपको यह बता जाता है आप जिस लगने पैदा है वह सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप उसी लोक से आए हैं और अगर आप को यकीन नहों तो मैं आपको एक्जांपल देता हो चलूंगा कि आप उस लोक से आए ना इसलिए वहां की ब तो जिस मिट्टी से आप बने हो वही आपका लगन है आपको जिस तरीके से आप दिखते हो वही आपका लगन है तो लगन में से जब और यह बहुत छोड़ी सी चीज मैं आपको बता रहा हूं कि लगन में से जब पापी ग्रह गोचर करते हैं जिसको ट्रांजिट बोले आ जाता है उस प्रद्रीन टाइम प्रेंड प्रेंट प्रेंड पर आपके aircraft बदने में लकता है आप दाड़ी रखते हो कभी मुछह रखते हो और मोटे हो जाते कि पतले जाते हो बिमार पड़ते हो अच्ची हेल्थ मेंिले"- सासलें यह सब का सब किसलिए है क्योंकि लगन में से कोई घरह जा रहा है उसी तरीके से दूसरा घर किसका है आपके खाने पीने का है आपके बोलने का है आपके परिवार का है आपकी earning capacity है आप कितना कमा सकते हो दूसरा घर हमेशा झाल झाल